वेल्कम बैक तू सेफीज किचन आज हम बनाने जा रहे हैं मटन हांडी मटन हांडी बनाने के लिए हमें चाहिए आधर किलो मटन चार बड़ी प्यास दो लश्चन दो से तीन तेस पत्ते दाल चीनी जाइफल जावेत्री चार से पाच लॉंग चार से पाच काली मिल्च दो बड़ी इलाइची पास से छे हरी इलाइची तीन लाल मिल्च और तीन से चार हरी मिल्च आज़े चमच हल्दी एक चमच लाल मिल्च एक चमच करम मसाला दो चमच सौफ और जीरे का पाउडर और दो चमच धनिया और नमक एक कप सरसो का तेल और एक चमच अदरक का पेस्ट हम अपने सरसो के तेल को अच्छे से पका लेंगे जब तक उसमें से दूआ निकलना शुरू नहीं हो जाता है हम प्याज में सारे खड़े मसाले डाल लेंगे हम इसमें बाकी मसाले डाल लेंगे और इसे, अच्छे से mix कर लेंगे माल अच्छे से mix हो गया, अब हमम इसमें मतन डाल लेंगे अब हम इसमें सरसो का तेल डाल लेंगे तेल गरम-घरम होना चाहिए हांडी में घीया तेल लगा लेंगे और अब इसमें अपना गोश्ट डाल लेंगे हमें पहले नीचे गोश्ट डालना है फिर उपर से बचा हुआ मसाला डाल लेंगे अब हम अपने हांडी के चारो तरफ आटा लगा लेंगे और इसे अच्छे से सील कर देंगे जिससे इसकी स्टीम बाहर ना निकले हमना अपनी हांडी को विल्कुल लो फ्लेम पे पकने के लिए रख दिया है और इसे 30 मिनट के लिए पका लेंगे मटन को 30 मिनट हो गया है पकते पकते अब हम इसे एक तवे के उपर रख के 15 मिनट के लिए पकाएंगे लो फ्लेम पर ही हमारे मटन को पकते पकते 15 मिनट हो गया है अब हम इसे खोल कर देख लेंगे हमारा मटन बुन गया है अब हम इसमें पानी डाल कर इसको पका लेंगे और इसे बीच बीच में चलाते भी रहना है हमारा मटन हांडी तयार हो जगा है अगर आपके पास हांडी ना हो तो आप इसे कूकर में भी बना सकते हैं वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा शेयर करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा